हलो एबरिवान गुड मॉनिंग कैसे हैं आप सब आप सब आप सबी बहुत ही अच्छे होंगे और अपना खुब अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे और यह व्लॉग है फ्राइडे की तो अभी मुझे कैमरा लगाने का टाइम मिला सुबस से थोड़े से हरी मेंस थी तो यह जो अटपम देख रहे हो यह दो अल्रडी बना दिया है अच्छे का यह बना रही हूं कि बेटा तो रोटी खाता है तो उसी के लिए बना रही हूंगे पिर शाम को भी अगर बच जाए ना तो उसका वहां से हो जाए और उसने क्या किया ना आज दो पहल को लंच में भी उ झाल तो आटा में में सुभा ही लगाया था और इस तफम बनाने के 10-15 निट पहले आटा वाले गूत के मैंने रख दिया था तो सब आटा पहले से गूत के रखने से एक चीज तो होता है कि रोटिया वह सॉप्ट सॉप्ट सी बनती है वैसे ज्यादा नरम डोटी अची रोटीया मेरी मम में बनाती है और उनके जसा मैंने बना पाती हो लेकिन हाँ रख जाता है जैसे समय पास होगा और भी जो है इंप्रूब्मेंट दिखाई देगी मेरी डिया वैसे तो मैं इसके पहले और भी गंदी रोटी बनाती जब मैं न्यू जोब में जॉइं किय जली, कड़ी, पापड की तर रोटिया बनाती थी तो अभी भी जब आदाता है तो मैं सोचते हूं कि अभी उस कंपराइजन में तो बहुत अच्छा ही बनता है तो गरम ही रहती है तो फटाफट से भी बन रही है लोटे दूद भी मैंने बॉल करने करे चड़ा दिया था तो काफी देर हो गएते तो मैंने भी बन कर दिया है दूद बॉल हो चुकी अराम से और कोकिंग करना तो उस टाइम में मतलब जब मैं नहीं जानती थी कोकिंग से और जब खुद पे पड़ा ना मतलब घर चोड़के रेंट पे रहने लगी जॉब करने लगी तब जब खुद पे आई ना तब दिरे-दिरे करके जो है बनाना सीखी लिया हाथ शुडवात में तो अच्छी बननी होगी नहीं मतलब खुद किया खाना ही मैं नहीं खा सक उब कितना पूज़ के बनाती है तो जब फ़िच जाने की जल्दी होती हुदी थी तो खटबड़ी में वैसी मन जाता थे और वही में आई है बाहर का खाना भी हो जाता था कि थे तो वेसे आभी तो मतलब पहले की ऄवे बहुत कुस सीखे हैं और सब कुछ मैंने मैकसिमम चीज एक पें हैं तो ओव यूटिव को मैं थैंककी बोलना चाहते हैं अगर यूट्यूब ना होता तो काश में खाना बनाने भी नहीं मुझे आता तो मैंने वहां से बहुत को सीखा है और अभी भी सीखी रही हूं तो इसर बात करती ही करते हैं आप लोगों सीखा देखी रोटिया भी बनानी हो गई है अब बारी आती है प्लैटफॉर्म को साफ करनी की तो आटा जो भी गिरता है ना प्लैटफॉर्म के ऊपर वो मैं छोड़ती नहीं मैं संग संग क्लीन कर लेती हूं बिलकुल मैसी सा लग मैं भी नहीं ला रही हूं बजार से मंगवा भी ने रही हूं क्योंकि बेटा तो खाना बंदी कर दिया और मुझे उतनी कोई अच्छा नहीं लगता मतलब दो चार दिन गैप करके फिर अच्छी लगती है तो जो भी बनेगा उसमें से हम लोग हाफ-ाफ शेयर करके खा ले कि बस सारे काम बंद करके मैं सोती रहूं रेस्ट करो यही सब और कुछ अच्छा ही नहीं लगता मतलब जसे लगता है कि मैं कीचन में ताला बंद करके रख दू बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता हूं को कि करने में छुटी की दिन है ना मन करता है बाहर चले जाए दिन में एक दो बार इट सोके लेकिन हमें एक टाइम तो घर का खाना खाना चाहिए तो मन नहीं मानता है ना सोचती तो है बहुत कुछ बाहर खालोंगे जैसे कि जब बेटा नहीं हुआ था उसके पहले की बात करी हुए जब छुटियां होते ही ने सैटर से संडे हम भूम चले आटे थे बाहर का खा लेते थे कुछ भी करते थे मतलग सोचते नहीं थे उताइए तक बाहर का खाएँगे तभी खराब होगी तो अब ही ना आधी होने के बाद ना मतलब बहुत जादा नहीं मतलब थोड़ा सा हेल्थ कॉंशिस हो गई हूं मतलब वही है कि अगर मैं बीमार पढ़ गई तो बेटे को कॉन देखेगा तो इसी वज़े से थोड़ा सा हेल्थ कॉंशिस तो होना ही पड़ता है ना बच्चे होने के बाद तो कॉन कॉन अगरी करेंगे मेरे इन बातों से जरूर से कमेंट करके बिताईएगा तो अभी मैं फ्रीच कोल गीए चेक कर रही थी कि क्या के सबजिया है बहुत दिनों से जो ओल्ड सबजी है उसको मैं अज फिनिश करूंगी तो साड़ी सबजिया तो बनानी पॉसिबल है और उतना कोई खाएगा भी नहीं इसी वज़े से तो तोड़ी थी दो मेरे पास तो एक ही बनाऊंगी और उसको डाल में आज डाल दूगी मैं तो मसाला वाला स्थोड़ा से दाल में बनाऊंगी है तो मसूर की डाल सिंपल वाली ही लेकिन उसको थोड़ा अलग तरीके से फ्रेंड्स अगर आप न्यू है मेरे इस चैनल में तो जल से जल पहले तो आप सबस्क्राइब कर लीजे ताकि मैं जब भी कोई नया व्लॉग लेकर आँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले जाए अभिक को कि अब तुरूट को कि अश्यां प्रफिकेशन सबस्क्राइब को करेंड़ देखेंड़ हैं तो यह देखिए यह कर ली है मैंने बिंडीफिकर दूट पर आपके प्रपास नहीं आपके दो देखिए यह कर्ली है प्राई कि युखंग में रहता है थोड़ा सा मताल तो नहीं कहूंगी काच का एक जाड जैसा है चोटा साही है बस उसी में स्टार्टिंग से रखनी हो नी तक चेंड नहीं किया है तो वह खाली हो गया तो मैंने ट्रांस्पर कर दिया इतनी थोड़ी सी भिंडी बनाने में भी ज्यादा टाइम ने लगा मुझे फटापट से बन गई बस यह एक टाइम ही होगा और बेटा अगर लेगा तो दे दूंगे यहां से हां उसने आज खाई थी भिंडी और यह देखे दाल भी मैंने बॉइल करके रख दी दाल मैंने आ मसाला वह मैं बनाओंगे भी मसाले में जादा नहीं बस प्याज लेसन का बस तरका ही लगाऊंगी अग्धम हट के लग रही थी आज जाल कहने में भी अच्छी लग रही थी और इसके साथ और कुछ नहीं भी नहीं बनाओगी हार रात को अगर जुरत परी तो आलू उबा साइड डिश में जसे उत्तपम हो गया वो सब चीजें डोसा हो गया यही सब चीजों पसंद कर रहे हैं तो यही कि उसके लिए थोड़ा सा लग बनाने के चक्कड में मेरा एक सबजी की रेसिपी वो थोड़ा कम बन रहे है तो इधर मैंने डाल के लिए तड़के की तियारी क कर रहे हूं तेल में मैंने जीरा एक सुखी लाल मेच लेसन को कट करके रखा था बारीक बारीक उसको डाल दिया प्याज को डाल दिया अभी इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे तो आज को लोपी रखा है नहीं तो यह जल जाएगी और फ्रेंट्स आप लोग कह अगर कुछ भी अच्छा लगे ना तो लाइक और शेयर ज़रूर से कर दीजेगा और यह देखिए दाल को भी इसमें कर दिया है अब ट्रांसफर और बस अच्छा सा ही बॉयल आ जाएगा और इसको मैं ट्रांसफर कर दूंगी यह बन के डेली है बहुत ज्यादा इसको बन अबने में समय भी नहीं लगता तोड़ी तो जल्दी से गल जाती आलू भी जो है चोटे ही चाहिए मैंने कट कर के दाल में डाले थे और टमाटर वगरा देख सकतो नजरी नहीं आ रहा है वो भी बिल्कुल ही गल गया है है प्यदो उन के कर दो कर दो झाल झाल तो अभी फटाफर से भी क्लीन कर लूँगी यह सारे गैस स्टोप के ऊपर जो भी तेल की छटकते हैं ना वह सारा कुछ मैं भी क्लीन कर लूँगी और यह कढ़ाई उतार के अच्छे से पुड़ा नीचे भी मैं क्लीन करने वाली हूं अभी कर लादसास मैं सुल्सक तेल कर दोबायास मैं क्लीन कारे पींतार को कुछ अभी कुछ लू़ग Arctic क्लीन कुछ रिंग मुल कुछ अच्छी बनीती ना मैंने इसको दो टाइम काया मुझे तो बहुत ही अच्छी लग रही थी जस्ट रही आसा कभी-कभी सिंपल डाल भी थोड़ा सा मासाले के साथ भूल लोना तो अलग यह एक टेस्ट आता है अल आल का मसूर की डाल की डाल ही है वैसे मुझे तो नहीं खाने के, मद थोड़ा सा मदल्ब, मुझे प्रॉब्लम होता है मसồi की दाल कहने से लोकिन किया कर सकते हैं कि यह है जटपढल से बंन भी जाती मि अब बv दूर मेरी ब्लैंका कि कबम step देंदों मतलब कोई नहीं कहाता है यह नहीं तो ca său कि दाल मैं एक दिन बनाओंगी कब बनाती हूं मैं देखती हूं ऐसे कुछ सोच के तो मैंने रखा है और पता है टमाटर भी ना मतलब फ्रीज में ज्यादा दिन रहते नहीं है दो टमाटर भी जो है खराब होने पड़ थे आज तो मैंने आधा फेक दिया दाल में लेकिन ऐस मैं ज्यादा था सोच कि मैंने खाना बनाना पड़ता है तो हम लोग तो कुछ भी खा लेते हैं लेकिन बेटा तो नहीं खाएगा ना तो तो तेल के छीटे जो भी यह जो तो बहुत पड़ता है और इसको भी लगे है थोड़ा से क्लीन कर लेती और यह जो आप कांच देख चिमनी आप देख रहे हो ना इस पर भी तेल बहुत जादा चिटकता है तो इसको भी हर रोज जो है बहुत बहुत मैहनत का काम है लगवा तो लोग लेकिन उसके बाद जो सफाई करनी पड़ती है न वह तो हम जानते हैं तो बहुत ही प्रेशर से थोड़ा सा यह करना पड बहुत कोई करते हैं सफाई मैंने तो अभी तक किया नहीं है मैं तो ऐसे कपड़े से पोच्टी हूँ और सफाई करने के पर हाथों की हालत हो जाती है फिर खराव और इनना गलती से न मैंने लाइट ओफ करते हैं मैं चिमनी का लाइट ओफ करने के जगकर में क्यों किचन का जो काम है वो अल्मोस्ट ड़न है अभी जस नहाना है नहा कि पुझा करना है थोड़ा सा फिर बेटे को मैं लंच करवा दूगी और फिर खुद भी लंच कर लूगी और यह देखिए हमारा इस टाइम में लंच बगरा सब कुछ हो चुका था थोड़ा सा मैं बराम कर रहे थी तो यह बेटा ही मेरा जो है थोड़ा से वीडियो कर रहा था अब और आज देख सेको धूप कितने अच्छी आई हुई है आज बारिश हुई नहीं है तो इस टाइम में बेटे को मैंने सुला दिया था वो दो नहीं रहा था लेकिन मैंने उसको डांटा है तब जाकि वह बाइस को ब सब्सक्राइब से सब्सक्राइबन का मी चुछा पर बापन मेह भी जमा वो जाते हैं उसको बाएधी रहते हैं इमरजेंसी कुछ भी अगर हाथो हां रहता है वी थीक है झाहिक है नहीं, फिर फिर इदर उदर ढूनदा पड़ता है वैसे तो एक बॉक्स है मेडिसीन की उसमें रखने से अच्छा मतलब ज्यादा तर यूज होते हैं मेडिसीन वह सब बहारी रखते हो तो बॉटल बगर हटा के न अभी डाइनिंग टेबल के उपर मैंने रख दिया था तो उसको एक एक करके भी मैं ला रही हूँ और बेट के उपर मैं रख जाओंगी और इधर एव में पोष्टी भी जा रही हूँ इसमें से कुछ बॉटल प्लास्टिक के हैं और कुछ कांच के हैं तो इधर देख सकते हो बेटा सो रहा है भी तो थोड़ा से भी आवाज बगरा करने से भी ना तो वह उठ जाता है इसलि अवाज करो तो मेरी भी नीन खुल जाती है ऐसा तो मीन मुझे आती भी नहीं है दो पर के टाइम में थोड़ा सा बस लेट जाती हूँ दस मिनिट के लिए और एडिटिंग का काम वगरा करती रहती हूँ इसी में तो मेरा बहुत ज्यादा मतलब टाइम लग चला जाता है स कि अपर भी जाता है तो मैं सो जरी जाये तो ठीक रहेगा उठेना ने तो फिर मेरा पुरा काम जो है वो आप धाला कर धरा जाता है तो देख सथी इतनी सा Anakon to 0 किया मैंने फिर जहां पर कांच के ऊपर जो रहता है उस कांच को ख्लीन किया तो अभी बिल्कुल नाया सा हो गया आपको में नजदीक से दिखाती हूं कर दो चैर लगाना पड़ता है कि बहुत उचाई परी है यह कांच और वैसे तो कोई सामान अगर उतारना हो तो ऐसे मेरे हाथ से पैर उठाने से चला जाता है लेकिन साफ सफाई अगर करनी हो अच्छे से तब मुझे चियर लगाने पड़ती है तो बिल्कुल नया सा हो गया है कांच की कोई भी चीज अगर आप मतलब से कपड़े से पोच्छ दोना तो यह नया सा एक बिल्कुल भो जाता है और जादा महनत भी नहीं पड़ता है कांच वगर साफ करने में रोवगा कैद है लेकिन हां वहीं टाइल्स लेकर साथको ने बहुत उजा जाती है जैसे कि वात्रून हो गया olsun फिर किटें का है सब टाइल्स बगईर प्रभाश कंगेक्व से जुन प्रफ, तेस ही जो समे उस ना था चोल पैफ पैसे लिए चनल , मैंने कर लाइक कें विए सुच क्लिन के ऊप नहीं तो कप्रे ना था हुआ है ज तो पुर्च वगर यहा है collaboration MICHE है मैं लिए इस नहीं कर लिया है तो सारा दिन ही हमारा जो है घर का काम यू ही चलता ही रहता है डस्टिंग का हो गया कुकिंग तो है ही तो बहुत सारे काम हो जाते है घर पे और उपर से बच्चे को देखना तो मतलब हालत खराब सी हो जाती है मतलब शाम के बाद मेरी हालत खराब होना लगती है मतलब एक थोड़ी से अगर रेस ले लिए नीन आ जाती है तो फ्रेश से लगता है लेकि नीन तो आने से नहीं नहीं आती मुझे क्योंकि हमेशा मुझे काम की टेंशन नहीं लगी रहती है है और इधर आधवा तभी अधी को भी मैं कारिफ़ लुगी और मैक्रो वैव्य जो एक उसको को भी है में करलुगी को ख दो को लुप है और जाता गंदा नहीं है क्हौलीम होने से में उससे भी किरिंग कर लेती हुब इस pen हेसे था आप और यह जब 2300 तो यह था मेरा आज का व्लॉग आई होग कि आप सभी को पसंद आया होगा पसंद आया तो जरूर से लाइक शियर और सब्सक्राइब करके ही जाना अपना धेर सारा प्यारा प्यारा सा कमेंट छोड़ना ना भूले और मुझे मॉटिवेट किया कीजिए अपने कमेंट के जर यह हियुई कैर कीजीक्वेट करेंदाएब औरूरासएब करेंदे वैल मुझेल आई प्यारा समय कर दो कर दो कर दो कि पूल कि अ को को अ कि अ